Hi guys, आज के इस video के थ्रू आप सीखेंगे कि डेली english speaking में has to, had to और had to का यूज कैसे किया जाता है। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले कुछ रिलेटेड सेंटेंसेस को देखते हैं। पहला सेंटेंस है, तुम्हें वहाँ जाना पड़ेगा। नेक्स्ट है, उन्हें आना ही होगा। नेक्स्ट है, उन्हें यहाँ से जाना पड़ेगा। लास्ट है, मुझे सुबह जल्दी उठना पड़ा। I am sure guys कि आपने इन सेंटेंसेस को कभी ना कभी तो यूज किया ही होगा। अब देखते हैं इसे english में कैसे बोलते हैं। सो गाइस, हैव टू का यूज आई, वी, यू और दे के साथ किया जाता है और has to का use he, she, it name के साथ किया जाता है। इसमें एक चीज़ और याद रखना है कि has to और have to का यूज प्रेजेंट सिचुएशन को बताने के लिए किया जाता है, वहीं had to का यूज पास्ट सिचुएशन को बताने के लिए किया जाता है। Now we will see how to use had to in affirmative sentences. Affirmative sentences को सकारात्मक वाक्य कहा जाता है। तो सकारात्मक वाक्य के लिए have to का यूज कैसे किया जाता है इसे हम देखेंगे। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। मुझे आज बाजार जाना है। I have to go to the market today. I have to go to the market today. Next example है, हमें सुबह पाँच बजे उठना पड़ता है। We have to get up at five o'clock in the morning. We have to get up at five o'clock in the morning. Next sentence है, लोगों को पैसे कमाने पड़ते हैं। People have to earn money. People have to earn money. Now we'll see use to has to in affirmative sentences. It means that सकारात्मक वाक्य में has to का यूज कैसे किया जाता है। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। पहला एग्जाम्पल है, ऋषभ को घर का सभी कार्य करना पड़ता है। Rishabh has to do all the household work. Rishabh has to do all the household work. Next sentence है, नेहा को प्रतिदिन पैदल विद्यालय जाना पड़ता है। Neha has to go to the school on foot daily. Neha has to go to the school on foot daily. Next है, रीति को प्रतिदिन दलिया खाना पड़ता है। Riti has to eat porridge daily. Riti has to eat porridge daily.
गाइस, अब देखेंगे कि has to और have to का यूज़ निगेटिव सेंटेंसेस के लिए कैसे किया जाता है। मतलब नकारात्मक वाक्य जब हम बोलते हैं तो उसमें has to और have to का यूज कैसे करते हैं। तो इसको बनाने के नियम थोड़ा सा अलग हैं, जैसे कि ही she it name के साथ सबसे पहले डज नॉट का यूज किया जाता है, उसके बाद हम have to का यूज करते हैं। आई वी यू दे के साथ do not का यूज पहले किया जाता है, उसके बाद have to का यूज किया जाता है। जैसा कि आप जानते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में जब हम निगेटिव सेंटेंसेस को बनाते हैं तो ही she it name के साथ डज नॉट और आई वी यू दे के साथ do not का यूज किया जाता है। स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं, सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट को बोलते हैं या लिखते हैं, उसके बाद do not या डज नॉट का यूज करते हैं, ये प्रोनाउंस पे डिपेंड करता है। उसके बाद have to का यूज किया जाता है, have to के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज किया जाता है, देन आफ्टर ऑब्जेक्ट को लिखा जाता है। उसके बाद अगर कोई अदर वर्ड दिया है तो उसे हम पुट कर देते हैं। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं, रेशमा को घर नहीं जाना पड़ता है। Reshma doesn't have to go home. Reshma doesn't have to go home. Raju को जल्दी नहीं जागना पड़ता है। Raju does not have to wake up early. Raju does not have to wake up early. Divya को बाजार नहीं जाना पड़ता है। Divya doesn't have to go to market. Divya doesn't have to go to market. Next है, रिधिमा को खाना नहीं बनाना पड़ता है। Ridhima doesn't have to cook the food. Ridhima doesn't have to cook the food. Now we will see use of has to and had to in interrogative sentences. Interrogative sentence को हिंदी में प्रश्नवाचक वाक्य बोला जाता है। ऐसे सेंटेंसेस में किसी प्रश्न का पूछा जाना या किया जाना दर्शाया जाता है। आप स्ट्रक्चर देख सकते हैं। सबसे पहले डू या डज को लिखा जाता है, उसके बाद सब्जेक्ट लिखते हैं, देन आफ्टर have to का यूज करते हैं और उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म को लिखते हैं, देन आफ्टर ऑब्जेक्ट। उसके बाद अगर कोई अदर वर्ड्स भी दिया है सेंटेंस में तो उसको सबसे लास्ट में पुट कर दिया जाता है। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। क्या आद्या को घर साफ करना पड़ता है? Does Aadya have to clean the home? Does Aadya have to clean the home? Next है, क्या आपको कहानियों का अनुवाद करना पड़ता है? Do you have to translate stories? Do you have to translate stories? Next है, क्या रोहित को कपड़े धुलने पड़ते हैं? Does Rohit have to wash the clothes? Does Rohit have to wash the clothes?
क्या उसे ईमानदारी से काम करना पड़ता है? Does he have to work honestly? Does he have to work honestly? क्या दृष्टि को घर में खाना बनाना पड़ता है? Does Drishti have to cook the food in the home? Does Drishti have to cook the food in the home? Next है, क्या आपको बच्चों को खाना खिलाना पड़ता है? Do you have to feed the kids? Do you have to feed the kids? Guys, last है use of had to. So has to का यूज हम पास्ट सिचुएशन को डिनोट करने के लिए करते हैं। ऐसे वाक्यों के अंत में करना पड़ता था, खाना पड़ता था, करना था, जाना था, आना था, ऐसा आपको सेंटेंसेस के लास्ट में देखने को मिलेगा। ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए हम लोग had to का यूज करते हैं। इसमें सिंगुलर सब्जेक्ट हो या प्लूरल सब्जेक्ट हो, दोनों के साथ had to का ही यूज किया जाता है। आप एग्जाम्पल देख सकते हैं। मुझे आज बाजार जाना था। I had to go to the market. Rohan को घर का सभी कार्य करना पड़ता था। Rohan had to do all the work of the house. Rohan had to do all the work of the house. मुझे प्रतिदिन प्रातः जल्दी उठना पड़ता था। I had to get up early in the morning daily. I had to get up early in the morning daily. I hope guys आपको video अच्छी लगी हो। अगर आपको ये video इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.